इस बीच बड़ी खबर आपको महाराश्र से बता रहे हैं जहानागपूर से कॉंग्रेस के विकास ठाक्रेश नाओ लड़ रहे हैं जिसके लिए नागपूर सीट पर मतदान जारी इस वक्ती बड़ी खबर महराश्र से बता रहे हैं चाहड़ तालिस लोगसबा सीटों में से 5 सीटों पर मतदान जारी है पहले चरण में महराश्र की 5 सीटों पर वोटिंग की जा रही है जिसमें पाँच सीट यानि के रामटेक भंडारा गोंदिया नागपुर में वोटिंग जारी है वहीं अन्य दो सीट जो है वो हैं गड़ चिरॉली चिमूर और चन्रपोर सीट पर मतदान जारी है सभी चुनाओं के जो नतीजे हैं वो 4 जून को घुशिट के जाएंगे 4 सीटों में बीजेपी और कॉंग्रिस के बीच सीरी टक्कर देखी जा रही है महराश की 48 लोकसवा सीटों में से 5 सीटों पर 4 सीटों में बीजेपी और कॉंग्रिस के बीच सीरी टक कर देखी जा सकती है राम टेक पर यानि के शिंडे गुट शिवसैना और कॉंग्रिस में मुकाबला है और महराश में पहले चरन की जो hot seat है वो है नाखपूर नाखपूर से BJP प्रताशी नितिन गटकरी मैदान में है और नाखपूर से BJP प्रताशी जो है नितिन गटकरी उन्होंने वोटिंग भी कर दिये तस्पीरों में आप देख सकते हैं की नागपुर के टाउन हॉल में नितिन गटकरी वोटिंग करने पहुंचे जहां उन्होंने अपने मत का प्रयोग करते हुए वोट डाला नागपुर से कॉंग्रेस के विकास ठाकरे नितिन गटकरी के सामने चनाव लड़ रहे हैं तो बड़ी खावर आपको महराश्ट से ब वोटिंग चल रही है जिसमें से पांचों सीटों में से नागपुर जो है वो तब से होट सीट बनी हुई है क्योंकि वहां से केंडरी मंत्री नितिन गटकरी जुनाव लड़ रहे हैं जिनके सामने कॉंग्रेस के विकास ठाकरे मैदान में है आज का दीर हमारा लूकत अंत्र का उप्षो है और मतदान कर्मा ही हमारा अधिकार भी है और करते भी है और मैं तो मानतों के मुल्भूत अधिकार है और इसलिए सब लोगों ने उट कर्वा चाहिए कर लेंगे तकलिफ कम होगी और इसलिए मेरा मददाता होगी तैसे बहुत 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 शुबकामना नागपूर में मैं बहुत अच्छे मार्यें से जितूंगा इसा 100% नहीं 101% मुझे मिश्मास है और मोरे देश में मोजी जी के नित्रूत्वों में हम 400 पार होंगे यह बहुत बहुत बार मुझे लग रहा है कि पिछले बार 54 परसेंट था इस बार 55 परसेंट के ऊपर जाएगा अपने पच्छतर परसेंट का टार्गेट के पुरी कोशिशिश की पाच लाग से जीत रहे हैं मैदान में हैं और उनके सामने नितन गटकरी के वोटिंग करने के बाद खबर बता रहे हैं जहां उनके सामने विकास ठाकरे जो हैं वो कॉंग्रेस से उमीदवार बनाए गए हैं दोनों के बीच सीधी टककर देखी जा सकती है आपको बता दें आज पांच लोग सबा सीट पर महराष्ट में पहले चरण का चुनाओ किया जा रहा है जिसमें से राम टेक, बंडारा, गूंदिया, नाकपुर में लगतार वोटिंग जारी है गर्जिरॉली, चिमूर और चन्रपुर सीट में वोटिंग जारी है और सभी चुनाओं के जो परिणाम है वे चार जून को भोशित होंगे चार सीटों में बीजेपी और कॉंग्रेस के बीच सीधा मुकाबला देखा जा रहा है लेकिन राम टेक सीट पर बात करें तो वहां से शिफसेना याने शिंदे गुट और कॉंग्रेस में मुकाबला है और इसी खबर पर अधिक जानकरी के लिए हमारे साथ महराश्ट से मंगला वागे जुड़ गई है मंगला आपसे जानेंगे कि महराश्ट की कुल 48 लोकसवा सीटे हैं जिन में से 5 सीटों पर मद्दान जारी है क्या कुछ अपडेट है जी हाँ महराश्ट के विधर में आज पास लोकसवा सीटों के लिए चुना हो रहे है उसमें महत्वपूर नाकपूर की सीट है उसके बाद चंद्रपूर की सीट है बंदारा गॉंदिया के सीट पर चुना हो रहे है और राम्तेक पर सीट पर चुना हो रहे मैं आपको बता दू के नागपूर की सी तीसले बावीजेपी के लिए महत्वा कुर रहे हैं क्यूकि वाप से केंद्रिया मंत्री निखिन जड़करी चुनाओ लड़ रहे हैं और तीसरे बार वा मैदान में नागपूर के मैदान में कूच चुके हैं उनके खिलाब है कॉंग्रेस के विकास ठाकरे उनको आवान दे रहे हैं और चंद्रपूर की बात करें तो चंद्रपूर में महाराश्ट्र के वन मंत्री तता तांस्कृतिक कारिया मंत्री सुधिन मुंगन की वार चुनाओ लड़ रहे उनके खिलाप हैं Kongreus के प्रत्यक्षी उनakah को बतादनी के Libra बिल्कुल वहाँ में लिखे ना C walkingioè भंड बिदारा गंद्या में उनका प्रभाव से ऊपने प्रत्यक्षी उनक है जी है वो मैदान में है और नाकपूर में सबसे महत्वपुर्ण बात ये है कि नितिन गड़करी और तिसरी बार चुनाव लड़ रहे हैं पिछले 2014 में उन्होंने कांग्रेस के उत्याक्षी उलाथ मुट्यमुर्ण का भारी मतों से पराभाव किया था उसके बाद 2019 में उन्ह करना पटलोग को हरा दिया था ये सीट बीजेटी के लिए महत्वपुर्ण मानी जाती है राम टेक्स में शिवसेना और सिंदे गुट के राजु पारवे चुनाव लग रहे हैं बिलकुल अज बारी मतों से जाना चाहें कि नापूर जो है उमाराश के मतदान केंदर पर ब कर देखी बढ़र्द गत्यां कुटि की बढ़त हो सकते हैं किक की बढ़त हो सकती जीत हो सकते हैं जहां कर नापूर की बात करें तो नापूर में 20 Neunt прошli में भारी मातकरां से जीच सकते हैं कि युकि उन्होंने जो पिछली बार 2019 का चुनाव में दो नाक मतों की बढ़ातरी ली थी नाकपूर से और यहां पार्ट करें तो जो संद्रोपुर में तुधिर मुंदगंटिवार महारास्य के मंत्री हो चुनाव लग रहे हैं ओ भी जितने की संभावना ज्यादा तर लोग कह रहे हैं ज्यादा तर लोग कह रह है जी मंगला आप से जाना चाहेंगे इस खबर का अपडेट की वहां के जो युवा वोटर्स हैं उनमें किस तरह का उस्ता देखना है और फ्लाल नौ बज़े तक क्या मद्दान पतिशत रहा वहां का सभी सीट पर महराश में पहले चरण के लिए वोटर्स में कितना उस्ता देखा जा रहा है जो नए वोटर्स हैं जो पहली बार मद्दान करने जा रहे हैं उनमें किस तरह का उस्ता देखने को मिल और तुबे से 8 बज़े से यहाँ पर नाकपूर के चुनाउशेप्र में ओ तो 20-22% वहां पर मतदान हुआ है और जो नए ओटर है वहां पर भारी उस्टा देखा जा रहे है कि वह पहले बार अपने ओट कर रहे हैं, ओट दे रहे हैं, और साहे कौनसी भी पार्टी हो, कांग्रेस हो या बीजेपी हो लेकिन जो तरून है, जो युवा वर्ग है उनके जो युवा बार अपना ओट कर रहे हैं, जैकि वह में वहां नाकपूर या संद्यपूर की या धर्बक की बार कर रहे हैं, वहां का टेंप्रेशर अभी अभी चालीस तक पोच गया है, जो जो ज़से ही दुपर हो जाएगी, जो एक बढ़े से लेकर चार बजे तक जो मतदार है, सुबह से ही मतदान करने के लिए बहां निकल चुके हैं, बिल्कुल, मंगला सुरक्षा के लिहाज से देखा जाए, तो निर्वाचन आयोग जो है, उसने कड़ी निर्देश दिये थे प्रशासन को कि सुरक्षा व्यवस्ता के पुक्ता इंतिजाम होने चाह जी, मैं आपको बता दो कि हैं, चुनाओ आयोग ने भारी पेमाने पर सुरक्षा व्यवस्ता करना की है, पुलिस की व्यवस्ता है, और सी और पी निकल अगातर एरिया है, वहां पर अपने चुनाओ आयोग ने, वहां बहाँ ब्लिस ने वहां पर कड़े बंदों बस रखे है पुलिस के है CRPF के है जवानों के बड़े पैवानों पर बंदोबस रखाया गया है जाकर जाकर मतदार है जो बिना घबरा है बिना किसी के प्रभू इस के बिल्घुला है बाइए बाँट बाँट बहुत शुक्रिया मंगला अप दमाम जानकर इया हम से साजा करने के लिए तो ख़बर आपको महराश्व से बता रहे है जहां महराश्व की 48 लोकसवा सीटों में से 5 सीटों पर मता जारी है पहले चरण में महराश की 5 लोग सबा सीटों पर वोटिंग हो रही है जिसमें रामटेक, भंडारा, गूलिया, नागपुर में वोटिंग जारी है वहीं अन्य दो सीट यानि के गड़, चिरॉली, चिमूर और चंड़पूर सीट पर मतदान जारी है सभी चुनाओं के जो नतीजे हैं वो 4 जून को घूशित हो जाएंगे चार सीटों में बता दे की बीजेपी और कॉंग्रेस के बीच सीधी टक्कर देखी जा रही है महराश में और अन्य जो एक सीट है जो की रामटेक सीट है जिस पर शिंदे गुट याने शिफ्स है न और कॉंग्रेस के बीच मुकाबला देखा जा रहा है और महराश में पहले चरंड की जो होड सीट है वो नाकपुर है जिसमें देखना होगा की सीधी टक्कर जो है उसमें से किसका मतदान प्रतीशत बढ़ता है किसकी जीत होती है यह आने वाला वक्त यानि कि 4 जून को मतदान का जो परिणाम है वो घोशित हो जाएगा